Well, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो इट मींस मेरा कंसिडरेशन करना बनता है कि you are looking to become an ex banker और इंश्योरेंस ऑफिसर। नाउ आप में से काफी सारे स्टूडेंट ने मेरा ऑलरेडी कहीं webinar अटेंड किया होगा, कोई पिछला वर्कशॉप अटेंड किया होगा, लेकिन इस पर्टिकुलर सेशन में जो आपको चीजें सीखने को मिलनी है ना बॉस, वो नेक्स्ट लेवल की रहने वाली है। वो कौन सी कौन सी चीजों को मैं डिस्कस करने वाला हूं उसको ऑलरेडी मैसेज आपको आ ही गया होगा, लेकिन उसके बावजूद भी मैं मैसेज के थ्रू या सॉरी इस वीडियो के थ्रू आपको समझाना चाहता हूं सो that आपका ये सेशन मिस ना हो, जिसके अंदर हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि आप एज अ फ्रेशर अपनी प्रिपरेशन को किस तरीके से शुरुआत करोगे, आपको इनिशियल डेज में किस तरीके से अपने प्रिपरेशन को लाइक शुरुआत करके क्या-क्या चीजें करनी चाहिए, then how you will grow your preparation, आप कैसे ग्रोथ को पिकअप करोगे, देन उसके बाद कब आपको अपने मॉक्स देना शुरू करना चाहिए, बिकॉज काफी सारे स्टूडेंट बहुत ज्यादा कंफ्यूजन में होते हैं, बिकॉज वो कई ऑफलाइन के क्लासेस करते रहते हैं या ऑनलाइन के क्लासेस करते रहते हैं, जिसमें दिन भर क्लासेस करना, कुछ लोग होमवर्क चेक करते तो बस होमवर्क करना, दैट्स इट, उसके अलावा उनको कुछ समझ में नहीं आता। या ऑन टॉप ऑफ दैट हमारे मार्केट में वैसे टेस्ट सीरीज या वैसे मॉक्स भी अवेलेबल नहीं है कि एक फ्रेशर की भावनाओं को समझ के उनके लिए एक सेपरेट मॉक बना के दिया जाए, जैसे मैंने अपने कम्युनिटी के स्टूडेंट्स के लिए बनाया। लेकिन मैं इस पर्टिकुलर सेशन में आपको बताऊंगा कि कहां से आपको शुरुआत करनी चाहिए सो दैट आपको एक फीलिंग आना शुरू हो जाए कि हाँ यार मेरा काम शुरू हो गया। Listen to very carefully, banking and insurance के जितने भी एग्जामिनेशन है ना बॉस, वो टाइम मैनेजमेंट के ऊपर है। जिसको टाइम मैनेज करते आ गया उसका गेम पलट गया। तो इसीलिए इस सेशन को मिस मत करना। Then I will like discuss, जैसे आप मॉक देते हो, मॉक के बाद काफी सारे लोग उसको एनालिसिस मोड में लेके जाते हैं, पेपर को ऑब्जर्व करना, लेकिन उसके बीच में मैं हमेशा एक पॉइंट ऐड करता हूं, that is nothing but the overview. इसका इंपॉर्टेंस बहुत बड़ा है बॉस, लेकिन इसका मुझे डिटेल डिस्कशन करना पड़ेगा, जो अगेन मैं अपने सेशन के अंदर ही करूंगा। इसलिए मैं बोल रहा हूं आपको सेशन को मिस मत करना। Maybe you are watching this particular video on YouTube or Instagram or Telegram, drop a message, my team will definitely help you. वो आपको लिंक भी शेयर कर देंगी, लेकिन ये सेशन आपका मिस नहीं होना चाहिए अगर आप 2023 में अपना फाइनल सिलेक्शन करना चाहते हो तो। देन उसके बाद एनालिसिस वाला तो आता ही है। काफी सारे फ्रेशर अगेन, uh, लाइक बड़े कंफ्यूजन में होते हैं, उनको हौच-पौच होना शुरू हो जाता है कि हम हमारे करंट अफेयर को पैरेलली किस तरीके से लेके चलना चाहिए, एंड इस वजह से उनके ईयर्स एंड ईयर्स बढ़ना शुरू होते हैं। लेकिन इस पर्टिकुलर सेशन में आई विल टीच यू कि आप पैरेलली अपने करंट अफेयर को किस तरीके से लेके चलोगे। देन उसके बाद आई विल डिस्कस कि आप मेंस के मॉक्स को किस तरीके से पिकअप करोगे, कब आपको शुरू करना चाहिए। दैट आपको दिमाग में एक चीज याद रखना, जितने भी लड़के फाइनल सिलेक्शन वाले हैं ना, उसमें से मैक्सिमम लड़कों के एक फीलिंग आना शुरू हो जाता है, now I am ready for all the kind of banking as well as insurance based examination, जो आपको भी आएंगी इस सेशन को अटेंड करने के बाद और ये सारे प्रोसेस को फॉलो करने के बाद। एंड देन उसके बाद you have to consider yourself that I am 100% ready to crack any kind of banking as well as insurance based examination. और ये फीलिंग आपको आना शुरू हो गया, आप खुद ही कंसिडर कर सकते हो I am very close to the result. तो ये सारे पॉइंट को मैं रिवील करूंगा इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर। तो मेरा ये एडवाइस है कि इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत करना, इस सेशन को मिस मत करना, कंप्लीटली फ्री है, आपके पास चल के आइए तो आप अपने फ्रेंड को भी बता सकते हो जो जरूरतमंद है, ताकि वो बेचारा ये सेशन अटेंड करे, इसका बेनिफिट ले और 2023 में जितने भी बैंक एंड इंश्योरेंस के एग्जामिनेशन आने वाले हैं उसमें फुल टू फोकस करे और अपने सिलेक्शन को फाइनल लेके आए। All the best, I will meet you live in the session. Thank you so much.